मैंने पहली बार mumbai में किया बिल्कुल बॉलीवुड स्टार्स वाला शूट। सो मैं आज आ गई हूँ खास mumbai एक बहुत ही इंपॉर्टेंट शूट के लिए। जयपुर में इतनी ठंड थी और मैं उसी हिसाब से कपड़े ले आई। अब यहाँ mumbai में इतनी ज़्यादा गर्मी है कि मैं आपको क्या बताऊँ। ऐसा लग रहा है कि अभी तो यहाँ पर जून जुलाई चल रहा है। हर किसी को देखो तो बिल्कुल नॉर्मल कपड़ों में है, ना सर्दी के कपड़े ना कुछ। मैं पहुँच चुकी हूँ हमारे स्टूडियो, लेकिन वहाँ पर शूट चल रहा था तो पहले हम लोग जा रहे हैं हमारी वैनिटी। जी हाँ, मुझे मेरी पर्सनल वैनिटी भी मिली है और ये बड़ी ही कॉम्पैक्ट लेकिन बड़ी ही क्यूट है। यहाँ पर हमारी स्क्रिप्ट भी आ चुकी है और अब हमारा डिस्कशन चल रहा है डायरेक्टर से। मेरे को ये आउटफिट चेंज करने के लिए बोला गया क्योंकि ऑफकोर्स बहुत गर्मी थी तो मैंने चेंज कर लिया और अब मैं जा रही हूँ ग्रीन रूम में। ग्रीन रूम बेसिकली वो रूम होता है जहाँ पर सब लोग बैठ के रेडी होते हैं, एक्टर्स एंड एक्ट्रेसेस, और उनके बाल वगैरह बनाए जाते हैं, उनको रेडी किया जाता है शूट के लिए। जैसे सूरज यहाँ पर रेडी हो रहा है, मेरे भी यहाँ पर बाल वगैरह बनाए जा रहे हैं। मेरे बाल स्पेशली बनाने के लिए यहाँ पर ये मैम थी, इन्होंने बहुत अच्छे बहुत अच्छे से मेरे बालों को सेट किया, लेकिन हर थोड़ी देर में मेरे बालों को सेट करने की जरूरत पड़ रही थी क्योंकि आज मैंने बाल खोले हुए थे एंड मैं बाल यूजली खोल के रखती नहीं हूँ, तो काफ़ी इधर उधर हो रहे थे। सूरज ने अपने पैंट पे कुछ गिरा लिया था, लेकिन शूट से पहले उसको सही करना था, तो यहाँ पर भैया उसे हेल्प कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर शूट के टाइम इतने सारे लोग होते हैं ना कि कोई भी चीज़ इधर उधर नहीं हो सकती। ये है हमारी डायरेक्टर एंड ये है हमारा शूट का लोकेशन। आप देखो ये इंडोर शूट है, लेकिन ऐसा लग रहा है हम किसी घर में बैठे हैं। लेकिन अगर मैं मेरे सामने देखूँ तो एक सिंपल सी दीवार है, उसमें मेरे सामने कम से कम पचास साठ लोग हैं जो यहाँ पर शूट कर रहे हैं। हमें सब कुछ समझाया जा रहा है और हमारे सामने है बहुत सारे कैमराज। में सच बताऊँ तो मेरे को ना देख के पहले थोड़ा सा डर लग गया था, बट यहाँ पर जो डायरेक्टर थी, मेरे जो को एक्टर्स थे, वो लोग सब बहुत अच्छे थे। इन लोगों ने हमें बहुत कंफर्टेबल करवाया ना। आप देख सकते हो कैमरा में कितनी नेचुरल लाइट लग रही है, ऐसा लग रहा है कि हम लोग दिन में रूम में बैठे। सबसे अच्छी बात तो अगर हमें लाइन याद नहीं है तो हमारे सामने ना एक टेली प्रॉम्प्टर रखा है, उसमें लाइन चल रही है, हम लोग लाइन पढ़ के और बोल सकते हैं। हमारे सारे टेक हो रहे थे, बीच बीच में हम लोग थोड़ा उठ के और इधर उधर घूम रहे थे क्योंकि क्या होता है ना, रेगुलर एक ही टाइम शूट करते रहो आप तो आपकी बॉडी लैंग्वेज अजीब हो जाती है। ये सारा जो सेटअप है ना, ये लकड़ी पर बना हुआ है एंड उसके सामने हम लोग बैठे हैं, मतलब कोई बोल नहीं सकता। एंड यही ब्यूटी है mumbai की एंड वहाँ के लोगों की, वो कोई भी जगह को किसी और सेट में कन्वर्ट कर देते हैं एंड फिर वहाँ पर होते हैं इतने अच्छे अच्छे शूट कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप mumbai में हो या दिल्ली में हो या पेरिस में हो या आगरा में हो। यहाँ थी बहुत ही ज़्यादा गर्मी और सूरज और मुझे पहने थे सर्दियों के कपड़े क्योंकि ऑफकोर्स सर्दियों का मौसम चल रहा है और सर्दियों में शूट करेंगे तो वही कपड़े पहनने पड़ेंगे। बट गर्मी के मारे सूरज की हालत टाइट हो गई थी क्योंकि आवाज़ के लिए ना यहाँ पर एसी भी नहीं चलाया जाता, मतलब एसी की आवाज़ भी नहीं आ सकती, आपको इतना शांत रहना पड़ता है। और सब लोग एक बार जब शांत हो जाते हैं ना, जब रोल कैमरा एक्शन होता है तो सब बिल्कुल चुप हो जाते हैं, किसी भी चीज़ की कोई आवाज़ नहीं होती। चलिए मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पर कितने सारे कैमरास थे। ये जो मेरे सामने आपको दिख रहा है तो सिर्फ एक है, इसी तरीके के चार पांच कैमरास लगे हुए थे और मेरे सामने पचास साठ लोग बैठे हुए थे। मतलब बहुत अजीब लग रहा था देखने में। एक ही चीज़ से आप देख सकते हो चार फ्रेम बने हुए हैं, यहाँ पे चार अलग अलग जगह कैमरा लगे हुए हैं एंड लाइट का सेटअप भी बहुत बड़ा था। मतलब ऐसी कोई जगह पर मैंने पहले शूट नहीं किया था। पूरी टीम थी यहाँ पर ही, सबका खाना था, हर चीज़ हर चीज़ के लिए एक बंदा असाइन था। कोई हमारी चीज़ों को देख रहा था, कोई लाइट को देख रहा था, कोई आसपास की चीज़ों को देख रहा था कि कुछ इधर उधर ना हो जाए।
हर चीज़ का ध्यान रखने के लिए एक इंसान था। तो सोचो mumbai में जब शूट होते हैं तो कितना सारा क्रू इन्वॉल्व होता है। मतलब ये जो हमारे कप है ना, उनकी भी मार्किंग है कि वो कहाँ पड़े हुए हैं और वो वहीं पड़े रहेंगे, अगर वो हिले तो दिक्कत हो जाएगी। हम लोगों ने छः घंटे लगातार शूट किया एंड उसके बाद अब हम लोग आ गए हैं खाना खाने के लिए, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा थक गए थे। और हम आए हैं mumbai की पृथ्वी कैफ़े, जहाँ पर सभी थिएटर आर्टिस्ट आते हैं और एक साथ बैठते हैं और यहीं पे सारे डिस्कशंस चलते हैं। खाना खाते हुए आज का वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।